राइपुर में कलरवियार को नेशनल डाग सोक आवजन किया गया, इवेंट में अलग अलग जगों से कई तरह के डाग बीट को लाए गया था, डाग सोक अमप्टिशन में कई ट्रेंड डाग बीट के करतब देखने को मिले, सोमे डागी ने माली के एक सारे में सामने वाले बेक्ति को सरेंडर करने के मजबूर कर दिया, साथ ही एक ट्रेंड लेबराडोर डागी आडी ने ट्रेंडर की सारे पर हाई जंप, लांग जंप लगाया और अपनी ताकस से थर्मा कोल के मोटे गत्ते को तोड़ दिया, बच्चों के पसिंदा, पाम ब्रीट, चोरो का प्रेंडर को त्यार करते हैं, सोनु साह ने कहा उन्हें कई महनों की ट्रेंडिंग दे कर ब्रेंडली नेचर का बनाया जाता है, सोनु अपने साथ कई अलग अलग ब्रीट के डाग्स को काईरेकर में लेकर पहुचे थे, सुनु कमदाबी इसमें एक क्रें कोर्षो नाम का ब्रीड इंसान के बहुत अच्छे दोस्त हैं अपने मालिक के लिए वफधार भी है इस ब्रीट के डाग मालिक की सारा मिलते ही किसी नापसंद देखती को जबडों से पकड़ ले तो सामने वाले का बचकर भागना मुश्किल हो जाता है ट्रेन कोर्सों नसल के डाग की PSI याने प्रती स्क्वायर इंच पर लगने वाल वाल 700 के आसपास है जबकि अफरीकान सेर का बाइट PSI भी इस से कम है मतलब इस डाग के जबड़े की पकड़ सेर से अधिक मज़ूरत है इस नसल की कीमत 50 लाख लुपए तक भी है पाई जाती है सुनने बताया कि कई देशों के लोग इस नसल के डाग के जड़े सेरों की आटाक से बचने के लिए सिर इस्तेमाल करते हैं ये ब्रीड एकठे मिल का सेर को ख़देड सकते हैं इसके अलावा सेंट बर्नार्ड नसल के डाग भुकम के मलबे और बर्प में दबे इंसानों को निकाले महीर होते हैं हर साल इस ब्रीड के डाग सेक्टों लोगों की जान बजाते हैं इस कायरकर में बाइट ब्लैक हष्टी ब्रीड भी दिखा ये डाग फेमिली नेचर का है ये ब्रीड देखने में सुंदर और आकशक है अलासका और साइबेरिया के बरफिले जगों में इस नसल के डाग को उपयोग समान को एक स्थान से दूसरी स्थान ले जाने के लिए क्या जाता है सो में इंग्लिस मास्टीब ब्रीड भी देखने को मिली है जो ब्रीटिश डाग की नसल है इस तरह के आयोजन से डाग ब्रीड को हम लगातार बेहतर कर रहे है यह प्रोग्राम को देश से डाग लवर के लिए अच्छी ब्रीड उपलाब्द कराना है इसमें लोगों को डाग की अच्छी देखभाल करना और उन्हें अच्छी ट्रेणिंग देने जैसे चीजे सीखने को मिलेंगे साथ ही माली के प्रती सबस्याग्याकारी और अफ़ादारी भी डाग इस्टन्ड सो के जरिये खुद को साबित करते हैं बने जिला प्रमुक वा ब्लाग प्रमुक रिपोर्टर और पाए मौका प्रदेश की सब चबड़ी न्यूज चैनल चतिसगर एक्सप्रेस न्यूज के साथ जूड़ने का